पटना का golghar ऐतिहासिक धरोहर के साथ साथ बिहार की शान है। यह धरोहर गांधी मैदान के पश्चिम में स्थित है। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में इसे राज्य का संरक्षित स्मारक घोषित किया गया था। पटना का यह golghar अंग्रेज द्वारा निर्मित एक ऐतिहासिक स्थल है। इसका निर्माण तत्कालीन गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग के समय हुआ था। साल 1970 में देश भर में भयंकर सुखाड़ पड़ा, जिससे तकरीबन एक करोड़ लोग प्रभावित हुए, जिसके बाद तत्कालीन गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग ने इससे निपटने के लिए golghar का निर्माण किया। British engineer captain John Gosling ने अनाज के भंडारण के लिए गोल ढांचे का निर्माण साल सत्रह सौ चौरासी में शुरू किया। यह जुलाई 20 से साल सत्रह सौ छियासी में बनकर पूरा हो गया। golghar में लगभग 14 लाख टन अनाज रखने की क्षमता है। आज़ादी से लेकर साल उन्नीस सौ निन्यानवे तक इस इमारत का उपयोग अनाज भंडारण के लिए किया जाता रहा है। अब इसे बंद कर दिया गया है। इस विशाल इमारत के निर्माण में पिलर का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसके आकार 125 मीटर है, ऊंचाई 29 मीटर और दीवारों की मोटाई 3.6 मीटर है। golghar के शिखर पर 3 मीटर पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है। शीर्ष पर 2.7 फीट की व्यास छिद्र है, जहां से इसके अंदर अनाज डाला जाता था। golghar के शीर्ष पर पहुंचने के लिए 145 सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। यहां से खूबसूरत पटना शहर दिखता है। इस ऐतिहासिक इमारत की तुलना 1627 से 55 में बने मोहम्मद आदिल शाह की मकबरे से की जाती है। राज्य सरकार ने इस पुराने स्मारक के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। पर्यटन को आकर्षित करने के लिए इसके पास पार्क विकसित किया है। शाम के वक्त यहाँ फव्वारे और लेजर शो चलाया जाता है, लेकिन जानकारी के अनुसार टेंडर खत्म होने के बाद इसे बंद कर दिया गया है। साल 2011 में golghar की दीवारें में कई दरारें आने लगी थी। इसके बाद राज्य सरकार ने इसे संरक्षण के लिए भारतीय पुरातन सर्वेक्षण के काम सौंपा। इसके बाद मरम्मत की बजट अंठानवे लाख रुपए कर दी गई। golghar की दरार भरी गई, सीढ़ियां की मरम्मत की गई, लेकिन अभी भी कई काम अधूरे हैं। golghar की टिकट पहले पाँच रुपये था, लेकिन अब इसे दीदार के लिए दर्शकों को दस रुपया चुकाना पड़ता है।